इंड जिले के एक सेकड़ा से अधिक गावों में सिंध नदी द्वारा मचाए गई तबाही के बाद सिंधू नदी का जलिस्तर गिरने पर अब जला प्रसासन द्वारा राहत पुनर्वास का कारे सुरू कर आया जा रहा है जिसके तहत नया गाउं थाना इलाके के टेहन गुर गाउं में बाड़ पीड़त ग्रामिनों को ऊपर इलाके में रहने खाने की ववस्था करने के लिए हलका पटवारी सौरव और पंचाय सेकेट्री से प्रकास राजावत खाना लेकर पहुँचे ही थे और बाड़ पीड़तों को खाना बटवाना शुरू किया और बाड़ पीड़तों के रहने के लिए सासकी जगा चिन्नित की जा रही थी उसी दोरान गाउं के कुछ लोग मौके पर पहुँचे और बाड़ पीड़तों को खाना अपने हिसाब से मदद करने के लिए पटवारी पर दबाव डालने लगे पटवारी दोरा मना करने पर पहले दबंगों ने विबाद किया और फिर पटवारी और पंचाय सेकेर्ट्री के साथ मार पीड़ शुरू कर दी मैं गाउं में गया था केम्पिंग तता खाना जिम दरस्ता देख रहा था केम्पिंग कराने में एक जगह पर गया था वो सरकारी जमीन थी तो वहां पर मैं उनको बता रहा था कि कहा रुकना है कहा नहीं रुकना है तो लोगों को समझाज करते हुए तभी गाउं की दो दो-चार लोग आए लड़के जैसे ही थे एक उनमें से रंजीत और दूसरे पिखरा लिया कपड़े बगयरा फार दिये काफी चोटा ही पटवारी के कपड़े फाड़कर लाठी डंडों से पिटाई की जैसे तैसे जान बचाकर पटवारी और सेकेटरी वहां से निकल भागे और थाने में सिकायद दर्जिकर आने के लिए पहुँचे घटना की जान कि मैं गाओं में गया था कर ने एक जगह पर गया था हो सरकारी जमीन धी करूं कशेपी उपाई में उनको पता रहा कि रूकना है क्या नहीं लोगों को समझाजित करती हुए तब ही गाओं की तो दो चारे लोग आये लड़की जैसे ही थे एक उन मेंसे रंजीत और दूसर इसके बार बार पड़वारी उन्यांगा बढ़ आपको अपना मिल रहा है आपको खाना मिल रहा है थो खौना बार पेट मेला आप तक एस पड़वाई नहीं देखो जो तीज दिन आ ले आये बहुत अच्छा काम किया है सब्सक्राइब करें लिए भिल्ड से सुनील सर्मा की रिपोर्ट